वेलकम बैक फेंड्स यह है आप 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 आपके तरीके हैं इस्टक्चर को में वैल्यू इनिचलाइज करने के और एरे आफ इस्टक्चर क्या होता है तो simply इसके वाँ हमें एक प्रोग्राइम यहाँ पर डिरेकली बनाते हैं हमने यहाँ पर इंक्लूड कर ली अपनी हेडर फाइल आयो स्ट्रीम डॉट एच सी आउट एजन सीन अब्जेक को यूज़ करने के लिए एंड आपका को नी हो ताकि हम क्लियर स्क्रीन और गेट सीच का भी यहाँ पर यूज़ कर सके तो simply मैंने यहाँ पर struct आपका बना दिया student नाम का या आप जिस भी नाम से बनाना चाहें और इसके अंदर मैंने यहाँ पर role number and name के लिए आपका दो variable यहाँ पर declare कर दिया तो इससे पहले दो वीडियो अलड़ी बन चुकी है अगर आपने वो नहीं देखी है तो मैं recommend करूँगा आप पहले वो देख ले अब देखें यहाँ पर simple मैंने structure create कर दिया आप चाहें तो इसका जो object है या variable है आप चाहें तो यहाँ पर declare कीजिए इ एक तरीका तो यह है आप यहाँ पर declare कर सकते हैं दूसरा तरीका है आप जिस भी function के अंदर इसको use करना चाहें वहाँ भी आप directly declare कर सकते हैं इस तरीके से clear screen then simply मैंने यहाँ पर क्या कर दिया student नाम का यह data type मैंने declare किया है तो इसका मैं variable या object declare करता हूँ मैंने यहाँ पर declare कर दिया obj नाम से तो यहाँ पर आप चाहें तो ऐसे declare करें आप चाहें तो यह तरीका पर दोनों ही method आपकी यहाँ पर चलती है इसको declare करने के लिए अब यहां पर यह बिल्कुल ऐसा ही है, जैसे मैं यह लिखता हूँ, int x, तो यह आपका x आपका एक data, एक variable है, int z type का, तो object भी आपका एक variable है, आपका student type का, तो यहां पर आपने देखा हूँ कि मैं directly कभी-कभी, इसकी definition जब हम इसको define करते हैं, x को, तब ही हम इसकी value दे देत यहां पर 14 मैंने roll number दे दिया, comma, double quotes के अंदर मैंने यहां पर name, for example, entertainment यहां पर लिख दिया, जो हमारे channel का नाम है, 1.0 फिलाल नहीं लिखा गया, तो यह भी आपका बिल्कुल सही है, यह आपका क्या हो गया, यह directly इतने value accept करी और यहां पर send कर दी, तो यह बिल्कुल possible है, य यह मैंने यहां पर लिख दिया, मैंने यहां पर simply एक object मुझे मिला था, और इसके अंदर दो sections थे, एक तो आपका था roll number लिखने के लिए, यह आपका for example, mali j roll number के लिए है, और यह आपका 30 byte का name के लिए, तो जैसी मैंने यह लिखा, तो आपका यह वाला section है, यह automatically कहां फिल हो जाएगा, यहां पर, अब इन दोनों को अगर मुझे print करना है, तो directly मैं क्या करता हूँ, मैं यहां पर cout में लिख देता हूँ, object dot, आपका roll number, तो dot operator की मदद से कहां पर आएगा, object dot, उसके बास जो भी, जिस भी member के पास, मुझे जाना है, object dot roll number लिखते हैं, तो इस वाल लिख दिया, object dot, मुझे यहां पर करना है, name को print, तो name, तो यह simply आपका क्या हो गया, एक simple, sample program, हमने देखा कि आप initialize, जब इसको, आप object को declare करेंगे, उसी समय आप किस तरीके से इसमें value भी initialize कर सकते हैं, अब देखे, यहां पर, मैं यहां पर इसके reference में, इसलिए समझा र होगी, तो यहां पर हम कभी-कभी ऐसा भी करते हैं, अगर हमें array बनानी हो, x5, मतलब क्या हुआ, कि आपका x01, यहां पर data type है, sorry, variable है, x1 एक variable है, तभी तो इसको बोला जाता है, collection of variable, तो यहां पर भी बिल्कुल possible है, कैसे हम इसको करेंगे, सेम, जैसे हमने यहां पर किया ह सेम यही चीज हम चाहें, तो इसके अंदर भी बना सकते हैं, कुछ इस तरीके से इसको हम यहां पर define करते हैं, तो यह देखिए, simple, मैंने यहां पर कह दिया, 3 object मुझे दे दिजिए, तो 3 objects मुझे मिल गए, तो simply, अब आप चाहें तो इसको loop की मदद से चलाए, जैसे हम यह यहां पर loop की मदद से हर एक element को visit करते हैं, सेम आपको यहां पर भी है, मैंने कहा object 0 index number वाला, तो यहां पर, यह कुछ इस तरीके से है, इसको अगर memory में समझें, तो कुछ इस तरीके से, यहां पर 3 section, पहले section का नाम है object 0, दूसरे का नाम है object 1, तीसरे का नाम है, क्योंकि array ह हर पार्ट में आपके दो-दो section किस-किस चीज के, यह role number लिखने के लिए और यह आपका name के लिए, role number and name, role number and name, तो simple है, अब आप चाहें तो directly इसको declare कीजिए, जैसे हम इस तरीके से कर रहे थे, object, आपका object 0, अब यहां पर directly आप चाहें तो इसमें लिखिए, for example, object 0 dot, किसक तो यहां पर मैंने दिया 13, मैंने लिखा object 0 dot name, और इस पूरे को मैंने read करा दिया, get से, इसका मतलब कहा है, मैं कहां पर लिख रहा हूँ, इस वाले section में, पहले मैंने 13 कहां पर feed किया, यहां पर, तो normally, second volume अगर use करना है, तो क्या करेंगे, object 1 dot role number, साइध आपको यह समझ मे आ चुका होगा, 17, object 1 dot name, इसको मैं read कराता हूँ, get के साथ, तो यहां पर, यहां पर, फिल वेसी object 2 के साथ, आप चाहिए तो इसको लूप की मदद से भी यहां पर use कर सकते हैं, तो यह आपका simple क्या हो गया, यह आपका array of objects हो गया, यह array of structure हो गया, जैसे हम यहां पर declare करते ह सेम भी तरीका है, अगर आप इसमें pointer अभी हमने discuss नहीं किया है, आने आले वीडियो में pointer भी discuss करेंगे, लेकिन अगर आप pointer declare कर सकते हैं इस तरीके से, यह array of pointer कर सकते हैं इस तरीके से, तो यहां पर pointer भी आपके declare हो जाएंगे, normally, सेम तरीके हैं, क्योंकि यह आपका user defined data type है तो इसमें सारे features available हैं, जो आसमें predefined data type में होते हैं, तो यह था आपका video number 68, मैं मिलता हूँ आपसे अगली video में, जो कि होगी video number 69